बिना मशीन, बिना सांचा आज हम बनाएँगे एकदम परफेक्ट गाठिया सेव। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा soft गाठिया है जो मुँह में जाते ही घुल जाए। इन गाठिया सेव की सबसे ख़ास बात यही है दोस्तों कि हम इन्हें बिना मशीन के बनाकर तैयार करेंगे। आपको कोई मशीन, कोई सांचा बिल्कुल भी नहीं चाहिए। आप घर में इन्हें बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और ये बिल्कुल बाज़ार जैसे ही बनकर तैयार होते हैं। आप देख ही सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं। दोस्तों, ये काफ़ी ज़्यादा soft गाठिया होता है। तो आज की इस रेसिपी को आप ध्यान से देखिए ताकि आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बने। बिना सांचा, बिना मशीन के बेसन के नमकीन सेव और मिक्स नमकीन की रेसिपी मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए आज की इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बिना मशीन बेसन के soft गाठिया सेव बनाने के लिए हमने यहाँ पर बेसन लिया है। दोस्तों, यहाँ पर मैंने ढाई कटोरी बेसन लिया है। तो मेजरमेंट के लिए आप कोई कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा, उसी से नाप कर आपको सारी चीज़ें लेनी है। तो यहाँ पर मैंने स्टील की कटोरी से नाप कर ढाई कटोरी बेसन एक प्लेट में डाल दिया है। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे। अजवाइन का टेस्ट इसमें काफ़ी अच्छा लगता है। इसके बाद हम इसमें दरदरी कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे। आपको इसमें काली मिर्च का पाउडर नहीं डालना है। थोड़ी सी दरदरी कुटी हुई जब काली मिर्च हम इसमें डालते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आधा चम्मच हम ये दरदरी कुटी हुई काली मिर्च हम इसमें ऐड कर रहे हैं। हम इसमें दोस्तों लाल मिर्च और हल्दी पाउडर वगैरह ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इसमें मसाले बहुत ही कम डाले जाते हैं। तो अब हम इन मसालों को देखिए अच्छे से बेसन के साथ मिक्स कर लेंगे ताकि सारे बेसन में ये मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब इसे मिक्स करने के बाद हम इसे साइड में रख देते हैं और अब हम एक घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने आधी कटोरी पानी एक बाउल में डाल दिया है। इसी कटोरी से नापकर हमने दोस्तों बेसन लिया था, बस उसी से नापकर मैं सारी चीज़ें ले रही हूँ। अब आधा कटोरी हम इसमें तेल ऐड करेंगे। आपको यहाँ पर सरसों का तेल नहीं लेना है क्योंकि सरसों के तेल में जो स्मेल होती है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे और अब इसमें आधा चम्मच हम ऐड कर रहे हैं पापड़ खार। पापड़ खार से गाठिया सेव काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। अगर आपके पास पापड़ खार ना हो तो आप आधा चम्मच यहाँ पर बेकिंग सोडा, जिसे हम खाने वाला सोडा कहते हैं, मीठा सोडा, वो आप डाल सकते हैं। तो अब हम इन्हें देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं इसे विस्कर से मिक्स कर रही हूँ, विस्कर ना हो तो आप चम्मच से मिक्स कर लीजिएगा। अच्छा, आप ये काम ना दोस्तों मिक्सी के जार में भी कर सकते हैं। मिक्सी के जार में आप सारी चीज़ें डालकर उन्हें एक बार ब्लेंड कर लीजिए। लेकिन अगर आपके पास मिक्सी ना हो तो आप इस तरह से चम्मच या विस्कर से भी कर सकते हैं। तो चलिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसका जो टेक्सचर है ना वो काफ़ी क्रीमी हो गया है। पानी और तेल जब अच्छे से मिल जाते हैं तो बहुत ही क्रीमी सा टेक्सचर इसका हो जाता है। तो ये देखिए मैं आपको चम्मच से यहाँ पर दिखा देती हूँ। तो चलिए ये घोल बनकर जो है बिल्कुल तैयार हो गया है। गाठिया सेव बनाने के लिए बेसन में हमने मसाले पहले से ही मिलाकर रख दिए थे। तो अब जो ये हमने घोल बनाया है ये थोड़ा-थोड़ा घोल हम बेसन में डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आपको एकदम से ये पूरा घोल इसमें बेसन में नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही डाल दीजिएगा दोस्तों। लेकिन ये सारा घोल इस बेसन में लग जाएगा और सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ और मिक्स कर रही हूँ। आपको भी बिल्कुल सेम ऐसे ही करना है। इस रेसिपी में दोस्तों मेजरमेंट का आप खास ध्यान रखिएगा, सभी चीज़ों को आप नाप कर ही लीजिएगा तो आपको बाद में अलग से पानी वगैरह और डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए मैंने सारा घोल जो था वो अच्छे से डाल दिया है और हमारा यहाँ पर सॉफ्ट सा बेसन का डो लगकर तैयार हो गया है। अब हम दोस्तों इस बेसन के डो को दो भाग में इस तरह से तोड़ लेंगे। आधा जो बेसन का डो है ना इसे हम साइड में रख देते हैं। तो आधा जो डो लिया है हमने इसे देखिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर ना इसे अच्छे से फेंटेंगे। बस हाथों में थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर ही आपको इसे फेंटना है दोस्तों। जब हम इसे इस तरह से फेंटते हैं तो इसका जो कलर है ना वो काफ़ी ज़्यादा लाइट हो जाएगा और बेसन का ये डो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। और जब हम गाठिया सेव बनाएंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे, एकदम मुंह में खुल जाने वाले। दो मिनट बेसन के डो को फेंटने के बाद आप दोनों बेसन के डो में डिफरेंस साफ देख सकते हैं। एक काफ़ी ज़्यादा लाइट है और एक थोड़ा सा डार्क है। तो बस अब हम सारे डो को इसी तरह से फेंट कर तैयार कर लेंगे। तो मैंने आपको दिखाने के लिए आधा डो फेंटा था और आधा इसी तरह से रखा था ताकि आपको अच्छे से समझ में आ पाए, लेकिन आप सारे डो को इकट्ठा फेंट लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर डो तैयार हो गया है। तो दोस्तों आज जो हम गाठिया सेव बना रहे हैं उन्हें हम बिना मशीन के बना के तैयार करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने मेयोनीज़ का एक खाली पैकेट लिया है। आप कोई भी खाली पैकेट इस तरह का ले सकते हैं। दोस्तों ये स्टैंडिंग पाउच है तो इसके पीछे थोड़ी सी इस तरह की जगह होती है। अगर आपके पास मेयोनीज़ का पैकेट ना हो तो जो टोमेटो केचप का पाउच आता है ना बड़ा वाला, तो वो आप ले सकते हैं, क्योंकि टोमेटो केचप तो हर घर में यूज़ होता है। टोमेटो केचप का वो पैकेट भी बिल्कुल ऐसा ही होता है दोस्तों। तो चलिए इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने एक पेचकस लिया है। पेचकस को हम गैस पर गर्म कर लेंगे। पेचकस को गर्म करने के बाद हम पैकेट में देखिए इस तरह से होल करेंगे और ये होल जो हम कर रहे हैं ये थोड़ी-थोड़ी दूरी पर कर रहे हैं। इस पैकेट में दोस्तों मैंने तीन होल किए हैं, आप पैकेट में चार होल भी कर सकते हैं, लेकिन तीन होल से भी नमकीन काफ़ी ज़्यादा अच्छा बन जाता है। तो इसके बाद देखिए मैंने चाकू को गर्म कर लिया है और अब हम देखिए इस तरह से छोटे-छोटे से कट लगाएंगे। कट आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लगाना है, जिस तरह से प्लस का निशान होता है ना इस तरह से मैंने देखिए कट लगा दिए हैं। ये जो तीनों होल हमने किए हैं इनमें हमने देखिए इस तरह से छोटे-छोटे से कट लगाकर ये एक डिज़ाइन हमने इनका तैयार कर लिया है। तो चलिए गाठिया सेव के लिए दोस्तों यहाँ पर हमारा पैकेट जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। अब देखिए इसके अंदर थोड़ा सा तेल लगाकर ना हम इसे ग्रीस कर लेंगे ताकि जो हम डो इसके अंदर बेसन का डालेंगे वो इसके साथ ज़्यादा ना चिपके। इसके बाद जो बेसन का डो हमने बनाया है इस डो को देखिए हम पैकेट में इस तरह से भर लेंगे। आप चम्मच से भी इसके अंदर इसे भर सकते हैं। एक ही बार में मैंने पैकेट में सारा डो नहीं भरा है, थोड़ा सा डो बच गया है। तो अब मैं आपको पहले नमकीन बनाना दिखा देती हूँ कि हमारे जो गाठिया सेव हैं उनकी शेप कैसी आती है। तो देखिए पैकेट को इस तरह से इकट्ठा कर लीजिए। पैकेट पे अच्छा प्रेशर देते हुए देखिए इस तरह से हम ये गाठिया सेव बनाकर तैयार करेंगे। तो मैं आपको पहले प्लेट में बनाकर दिखा रही हूँ कि इनकी जो शेप है वो किस तरह से आती है। जिस तरह से हम मशीन या सांचे से किसी से बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही शेप आएगी दोस्तों, बिल्कुल बाज़ार जैसे ही बनकर तैयार। तो अब देखिए दोस्तों, घर में बाज़ार जैसा नमकीन बनाना कितना आसान हो गया है।
होंगे।
अगर आपको वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करेंगे, तो आपको इन्हें किस तरह से फ्राई करना है वो भी देख लेते हैं। गाठिया सेव को फ्राई करने के लिए मैंने तेल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमने यहाँ पर हल्का गर्म कर लिया है और बस देखिए इस तरह से अब हम पैकेट पे प्रेशर देते हुए ये गाठिया सेव इस तरह से तेल में बनाएंगे और ये साथ ही साथ फ्राई हो जाएंगे। तो अब ये थोड़ा सा जब इनकी शेप तेल में जाकर सेट हो जाती है ना, इसके बाद हम इन्हें पलट देंगे और दोनों तरफ से एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए थोड़ी सी शेप सेट हो गई है। तो बस अब हम क्या करेंगे, इन्हें पलट देंगे। दोस्तों ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चे ना रहें, इसलिए आपको इन्हें लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है, क्योंकि ये सेव थोड़े से मोटे सेव होते हैं। अगर आप इन्हें तेज़ फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह सकते हैं, इसीलिए लो फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा। तो बस अच्छा क्रिस्पी होने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। इनका कलर हमें ज़्यादा चेंज होने नहीं देना है, यानी कि ज़्यादा डार्क होने तक इन्हें फ्राई नहीं करना है। और ये लीजिए, ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेंगे। मैंने इनका कलर ज़्यादा डार्क होने नहीं दिया है, लेकिन ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं दोस्तों। और आप इनकी शेप भी दे सकते हैं, एकदम परफेक्ट शेप आई है, जिस तरह से हम मशीन से ये गाठिया सेव बनाते हैं। एक बार मैं और आपको बनाकर दिखा देती हूँ।
हैं।
तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया शेप इनकी आती है दोस्तों, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, आपको किसी मशीन की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिस्किट के खाली पैकेट से नमकीन हम कैसे बना सकते हैं उसकी रेसिपी भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। गाठिया सेव का यहाँ पर दूसरा बैच भी हो चुका है फ्राई, बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है, एकदम क्रिस्पी हो चुका है। तो बस इसे तेल में से बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी के नमकीन को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर सारे नमकीन गाठिया सेव बनकर तैयार हो गए हैं दोस्तों। बिना मशीन के हमने इन्हें बनाकर तैयार किया है। अच्छा दोस्तों, अगर आप इन्हें स्टोर करके रखना चाहते हैं ताकि ये बिल्कुल भी ख़राब ना हो, बिल्कुल ऐसे ही क्रिस्पी रहें, तो ठंडा होने के बाद आप इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भरकर स्टोर कर लीजिएगा। दो तीन महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। आप इन्हें चाय के साथ खा सकते हैं, बाहर सफ़र में लेकर जाना चाहते हैं तब भी लेकर जा सकते हैं। तो ये देखिए मैं आपको इनकी शेप दिखा रही हूँ कि एकदम परफेक्ट शेप आई है, जिस तरह से हम मशीन से बनाते हैं। आपको तोड़कर भी दिखा रही हूँ कि ये कितने ज़्यादा खस्ता बने हैं, काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी हैं। आप भी दोस्तों बिल्कुल इसी तरह से घर में ये नमकीन सेव ज़रूर बनाइए, आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।